उल्लू हमें सुब और अशुब संकेत देते हैं अनायास ही उल्लू हमें नहीं दिखते हैं लेकिन जब दिखते हैं तो समझ जाओ कि कुछ न कुछ सुब या फिर कुछ न कुछ आशुब संकेत आपको मिल रहे हैं हमारे रोज मर्रा के जिंदगी में हमें कभी भी उल्लू दिखाई नहीं देता है कुछ लोगों को उल्लू भी दिखाई देता है और यह जब दिखाई देता है उसका मतलब होता है कि यह बहुत ही कमाल के संकित क्योंकि उल्लू को माना गया है कि मातालक्ष्मी का वाहन मान जाता है उल्लू को लेकर हमारे समाज में कई तरह की माननेताइं भी प्रज़ीत है उल्लू को अक्सर रात का राजा भी कहा जाता है और उसे अच्छा या बुरा होने का पुरुआभास भी होता है सब्लून सास्तर के अंुसार देखा जाए तो उल्लू का दिखाई देना कई जगा सुभु माना जाता है और कई जगा पर अशुभु भी माना जाता है जैसे कि अगर आप किसी यात्रा पर जा रहे हैं और रास्ते में उल्लू दिख जाता है तो यह धन प्राप्ति का संकेत होता है अगर उल्लू घर आ जाए तो यह हामी कारत माना जाता है इससे घर की उनती रुख जाती है आईए आज के इस वीडियो पर हम जानने की कोईशिस करते हैं कि अगर उल्लू किस समय हमें दिख जाए तो यह एक सुबसंकित माना जाता है और किस समय दिखने से खुब पैसा जो हमें मिल पाता है तो इसको हम डिटेल्स में समझें की पोईशिस करेंगे वीडियो को पूरा देखना तो ही आपको समझ में आपाएगा उल्लू बहुत तरह के होते हैं सफेद रंग का उल्लू अगर दिखाए दिखता है सफेद रंग का उल्लू अगर आपको दिख जाता है तो ये एक सुभ संकेत माना जाता है हाला कि सफेद उल्लू कम ही देखने को मिलते हैं लेकिन अगर दिख जाए तो जीवन की समस्याएं खतम हो जाती है अगर आपके जीवन में कुछ सही नहीं चल रहा है तो सफेद उल्लू का देखना एक संकेत होता है कि आप कुछ सकरात्मक समचारों की अपिक्छा कर रहे है और वह पूरा होने वाला है सफेद उल्लू को दिवंगत लोगों की आत्मा से जोड़ कर भी देखा जाता है अगर आप सफेद उल्लू देख लेते हैं तो इसका मतलब है कि आपके पितर, आपके साथ है और आपको किसी भी तरह की कोई भी गहराट नहीं होने वाली है और आपको गहबाने की भी जरुरत नहीं होने वाली है इसके अलावा भी उल्लू का लगतात देखना उल्लू कुछ लोगों अक्सर रात में दिख्याता है दिल में दिखना बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि खुद ही उल्लू कहीं न कहीं चिप कर दिल में बैठा होता है और वहां अंधेरे में असानी से देख सकते हैं इसलिए उल्लू हमेशा रात को ही दिखाई देते हैं उल्लू का लगतार देखना या आपकी नजर उल्लू से मिल जाना यह इस बात का संकेत होता है कि आपके जीवर में अचानक से खुश्या आने वाली है साथ ही आपको धन की प्राप्ति भी होने वाली है वहीं अगर आप काम के लिए कही दार है और आपको बाएं तरफ उलू दिखाई दे जाए तो यह भी सुख है, और यह एक सुख संकेट होता है और यह माना जाता है कि आप जिस काम के लिए चाहरा है वह सफले वाक्त पुरा हो जाएका और अगर इसी के विप्रीट दाई तरफ अगर उल्लू दिख जाए तो यह सुब नहीं माला जाता है और इसका मतलब यह होता है कि आप उस समय के लिए उसी जगह पर रुख जाना चाहिए ताकि उसका जो समभव व्यास है वो खत्ब हो जाए और उसके बाद आप उसका उसको क्रॉस करें आप उस लाइन को क्रॉस करते हैं तो यह इसका एक रुकावट का संकीत है दिन में उल्लू का दिखना भेख संकेत होता है रात के समय जागने वाले उल्लू को अगर दिन में देख ले तो यह सुबसुचक माना रहता है इसका मत्लब है कि भाग ये आपके साथ और आपका साथ भाग देने के लिए भी तैयार साथ है आपके जीवन में सकरात में बदलाओ भी आने वाले हैं और जल नहीं सुब्र समचार में मिलने वाले हैं उल्लू जब दिन में दिखाई दिता है तो यह है आपके द्रिष्टी को भी गदूता है काम के समय में आपको पता लग जाता है कि कौन सा पैसला आपके लिए सही है और कहां आप गलत कर रहे हैं इसके अलाबा भी खुछ दिशाओं पर भी उल्लू का दिखना सुब्र माना जाता है जिसने कि अगर दक्षिल पश्चिल दिशा में उल्लू दिख जाया तो यह आथिक लाव का संकेत माना जाता है कि आपके जीवत दहन से संब्भंदित सभी समस्थियाओं का अंत्त हो जाने वाला है अगर आपको दक्षी दिशाओं अपसे उल्लू की आवाज आ जाया तो इस दिशा में उल्लू दिख जाया तो इसका मतलब है कि आपके सट्रू पर आपकी विजय प्राप्त कर लेंगे मतलब आपसे कोई जीत नहीं पाई और आप अपने सफ्ट्रूप पर विजय पराप्त कर लेगे। इसी तरह से दिन में तो आपने उल्लू को देखा तो आपको समझा आया कि क्या सत्केट में इसी तरह से रात में भी उल्लू का दिखना बहुत ही सिंपल है बहुत ही साधारन है आप रात में अगर पेच्छत में रहते हो तो आपको रात में उल्लू जरूर दिखेगा रात मे राजा उल्लू को अगर आप रात में देखते हैं तो यह भी सुभमाना जाता है आप अपने आपको एक भाग्यशाली व्यक्ति ही मान सकते हैं आपको सभी समस्याओं से मुप्ति दो और केरियर में आपकी प्रगती होगी है रात की समय में उल्लू की आवाज सुनाई दे जाए तो इसका मतलब है कि आने वाले दिन आपके लिए अच्छे होगी है और हर छेत्र में आपको सफलता भी मिलने वाली है वहीं आपके लिए नई मित्र भी बनने वाले होते हैं तो उल्लू का रात में दिखना एक सुभ संकेत माना जाता है साथ ही साथ उल्लू का रास्ता काटना कहीं रात में आप जा रहे हैं और उल्लू ने आपका रास्ता काट लिया तो इसका भी संकेत हो है अगर आप कहीं जा रहे हैं और तब ही उल्लू रास्ता काड़ जाए तो यह एक अच्छा सबूर मना गया है इसका मतलब है कि आपका अठका हुआ धन आपको प्राप्ति होगा है और पुराने करदों से भी आपको मुक्ती मिलने वाली है वहीं अगर आपके उपर से उल्लू उड़ जाए तो यह एक संकेत है कि आपको अपने जीवन को नए तरीके से दिखने और समझने की जरूर है आपके जीवने जो भी सहस्या है वह खत्म हो जाएंगी और जल्द ही आपको सुक्सांती भी मिलने वाली है साथ ही साथ कई लोग को उल्लू सपने में दिखा जाता है सपने में उल्लू दिखना भी एक संकेत होता है उल्लू अगर किसी रोगी को छूते हुए दिखल जाता है या फिर उसके उपर उड़ जाता है तो बताया आता है कि गंभीर से गंभीर रोग भी दूर हो लता है, वहीं सपनों में उल्लू के महत्लों को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए, अगर आप रात में सोय हुए हैं और सोते समने आपको सपने में उल्लू दिखता है, तो इसका मतलब है कि आपको अपनी समस्याओ का समधा जल्द ही मिलने वाला है, साथ ही आपके अंदर ज्ञान की विर्धी भी होने वाले हैं, जिससे आप खुद की छंता पर विश्वास करना शुरू कर देंगे, और सब कुछ धीर धीर ठीक होना शुरू होता है, तो सपने में उल्लू का दिखना भी एक संकेत होता है साथ ही साथ उल्लू का रास्ता काटना भी एक संकेत होता है, और यह हो एक बहुत ही सुम संकेत होता है, इसके साथ साथ रात में उल्लू का दिखना भी एक संकेत होता है, जिससे आपको बहुत जरत धन लाद की प्रप्ति होने वाली होती है, और साथ ही साथ आप जिस काम क करना चाहते हैं वो आप काम को आसानी से कर पाते हैं इसके साथ साथ मैं आपको बताया है कि किस इसाहों में उल्लू का दिखना क्या संकेत होता है इसके साथ साथ दिल में उल्लू का भी दिखना क्या संकेत देता है तो मैंने आपको बहुत सारे संकेत बताया है उल्लू के इस इस फिर से बता रहा हूं कि उल्लू जो है माता लक्षमी का वाहन माना जाता है इसका मतलब कि उल्लू जिस जगह पर भी पढ़ाता है उस जगह पर लक्षमी को लेकर के ही पता है तो गाईस आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे बताना कॉमेंट सेक्शन में और आपने क्या कभी उल्लू को देखा है या नहीं देखा है लीचे कॉमेंट में ज़रूर बताएगा साथ ही साथ माता लक्षमी कीज़े ज़रूर लिखिएगा कॉमेंट सेक्शन तो वीडियो अच्छला लगा तो वीडियो हो लाइक करना चैनल के नए हो तो सब्सक्राइब करना वेल वाल आपन को प्रेस करके रखना और वीडियो को लाइक शेर ज़रूर धन्ने बात